आशिनवाद तुम्हारा मुझे है, तरक्य करो, सफलता प्राप्त करो, मेहनत करो, देखो शौरत नाम इसा बाता है मेहनत के बार, जब तक मेहनत तो थोड़ी किसमा साथ देगी, तो अपने आप प्योड़ों के लगेंगे, बस उसकी यह यह गानवाद के लिए तो आपने सो करना, रिशिक कपूर जो महान खलाकार थे, क्या बोले हो, कि मेहनत करो, तभी सफलता मिलेगा, तो यह सभी को अमल करना चाहिए, मेहनत बिना कुछ नहीं हो जकता है जिन्दगी में, क्योंकि करणपती बनने के लिए कड़ी से कड़ी मेहनत की जरूरों सफ़रती है, जुत जरूरों सफलता सिलाइस लेकर चंडी पाड़ तक करना चाहिए, कुछ भी करो, कोई भी काम करो, लेकिन काम करो, जो मनुस काम नहीं करता, उसका जीवन ज्धन भाम जैसे है, ज्धन है, उसका जिन्दगी, कोई महतने, कोई दाम नहीं, कि वो काम नहीं हो, तो जाल सब्सक्राइब करते से गाड़ी है, पेटल, ब्रियल भरते से, अंबानी, जो अभी बीशुब में उनका नाम है, और वो खर्मों का कारबर है, तो क्या है उन फल, करम का ही फल है, गीता में भी लिखा है, स्री कृष्ण भागवान, करम से ही धरम से, यानि करम ही धर्म है, तो करम नहीं करेगा, भारम कहां से हाँ होगा, तो इसलिए मैं सभी रोजगार, बेरोजगार से एक अनुद्ध करूंगा, कि आप लोग काम मत छोड़ो, कुछ भी हो करो, कुछ भी, मैं भी बहुत संगर्च की अपने लाइफ में, कई तरह कहला सर्विस किया, क्या, क्या, कि अभी नर्षरी करता हूँ, उमर काफी है मेरा, तो मैं खास मक्सद है है मेरा, कि मेहनत करते रहो, फल देनवाला उपर में है, जो मेहनत नहीं करते हैं, वो लोग पसू के समान है, वो जानूर के बराबर है, तो तो देखा है कि यहार में आप देखा होगा पले जब आने कि अभी नर्षरी करते हैं, इसलिए मर्द है या गर्द है, मर्द मनें मर्द, गर्द मनें बायन, यह दोनों काम के लिए हुआ है, काम नहीं करेगा तो उसका जिन्दकी का कोई महत नहीं, कोई किमत नहीं, समाज में भी नहीं कोई पुछेगा, और आपना तो जो गिया सग परिवार में भी कोई नहीं पुछेगा, इसलिए ससी को इनका थोड़ा बात ध्यान में रखिए, मरते टाइम कोई लोग, कोई यादमी, कोई बेकती कभी जुट नहीं बोलता है, जो अभी महान, अभी नेता, जो रिशी कापुर ने बताया, इस बात को हमेशा स्परण रखन चाहिए, महान बेकती थे, उनका अंतीम टाइम मरने का वक्त का सब्द है, इस सब्द कोई मामुली नहीं है, इस बात को सभी याद रखें, रिशी को माननी, रिशी कापुर ने क्या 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 कहा, आप सूनिये थो, थैंक यू, धन्यवाद.